हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास एट्थ की DOE की तरफ से जो आपको मिशन मैथमेटिक्स की वर्कशीट मिलती है ना, तो जो ये 24 जुलाई की वर्कशीट है ना, आप पे एक्टिविटी शीट जो ये मैं आपको ये कराने वाली हूँ। इसमें आपको क्या दे रखा है, देखो एक एक्टिविटी दे रखी है, वो पूरा समझा रखा है कि क्या क्या आपको चाहिए उसके अंदर। जैसे grey and white chart paper चाहिए, सीजर चाहिए, रूलर मतलब स्केल, पेंसिल, इरेजर, कार्डबोर्ड, ये सारी चीज़ें चाहिए। करना क्या है आपको इस एक्टिविटी में, इन्होंने एक लीनियर इक्वेशन दी है, तो बैलेंस करते करते उस इक्वेशन को सॉल्व करना है। कैसे? फर्स्ट स्टेप हमारे पास लीनियर इक्वेशन ही लिखने का है, हमने वो लीनियर इक्वेशन लिख दी और x को इन्होंने ग्रे बॉक्स से रिप्रेजेंट किया है, तो यहाँ पर दो x हैं तो दो बार ग्रे बॉक्स बना दिया, प्लस में थ्री है तो ये तीन लाइंस वाइट शीट की बना दी है। यहाँ पर is equal to में इलेवन है, ये इक्वल टू वाला है, ये आर एच एस है आपके पास हर केस में, ये एल एच एस है आपके पास हर केस में, तो ये इलेवन यहाँ पर बना दिए। ठीक है, अब वो आपसे क्या कहेगा, पहले स्टेप में आपको इक्वेशन लिख दी, अब आपको क्या करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए इस थ्री को हटाना पड़ेगा सबसे पहले, है ना। तो ये प्लस का है, तो दोनों साइड आपको क्या करना पड़ेगा, थ्री को माइनस करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, सब्ट्रैक्ट कर दिया थ्री फ्रॉम बोथ साइड, यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो ये तो कट गए आपस में, तो टू एक्स बराबर कितना आ गया, एट आ गया। और अगर हम यहाँ पर देखें तो ये तीन यहाँ से अब हट गए, देखो यहाँ नहीं है, और यहाँ से ये तीन हट गए क्योंकि तीन हटा दिया ना हमने, इसीलिए। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, two x is equal to eight है, अब टू को हटाना पड़ेगा, तो टू मल्टीप्लाई का है, तो अगर मैं टू से ही डिवाइड कर दूँ तो टू हट जाएगा, क्योंकि उल्टा करते हैं, प्लस होता है तो माइनस करते हैं, माइनस होता है तो प्लस करते हैं, मल्टीप्लाई होता है तो डिवाइड करते हैं, और डिवाइड होता है तो मल्टीप्लाई करते हैं, यही करते हैं ना। तो अब हमने क्या किया है यहाँ पर, इसमें डिवाइड कर दिया टू से दोनों साइड, तो इस टू से ये टू कट गया, इससे ये कट गया, फोर आ जाएगा। तो अगले स्टेप में यही लिखा है x is equal to four. अब यहाँ कैसे हटाओगे, ये डिवाइड का साइन बना दिया, तो x x कर दिया ना डिवाइड का, यहाँ पर दो बार कर दिया ना बीच में, तो एक x आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर वो वन से वन होके वन आ गया। ठीक है, अब उसी पे बेस्ड आपको यहाँ पर एक दो क्वेश्चंस दे रखे हैं, कह रहे find the solution of following linear equation, step by step ही आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, आप जो पिक्चर ऊपर बनी हुई है उसी तरीके से बना लेना, सब चीज़ ऐसे ही लिख देना। बस आप क्या करना है, यहाँ पर जो ग्रे बॉक्स है ना, अब आपको वो वाई रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, बाकी ये सारी चीज़ें आपको ऐसी ही लिखनी है, सिर्फ डिजिट चेंज करनी है। तो पहले स्टेप में था हमको सिर्फ इक्वेशन लिखनी है, वो हमने यहाँ लिख दी। अब थ्री को हटाना पड़ेगा दोनों साइड से, तो सेकेंड स्टेप में हमने यहाँ लिख दिया subtract three from both side.
तो फोर वाई प्लस का थ्री माइनस का थ्री हो गया और फिफ्टीन माइनस का थ्री हो गया, ठीक है। तो आपके पास क्या बन जाएगा, यहाँ पर इक्वेशन क्या बन जाएगी, वो आ जाएगी four y is equals to twelve. Clear हुआ? अब आपको फोर हटाना पड़ेगा वाई में से, तो मल्टीप्लाई आएगा तो डिवाइड करना पड़ेगा, तो यहाँ लिखेंगे अब हम divide both side by four, तो ये हो जाएगा फोर वाई अपॉन में फोर, यहाँ पर हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन में फोर। फोर से फोर कट जाएगा तो वाई बचेगा, फोर से ट्वेल्व को काटेंगे तो थ्री बचेगा, तो y is equals to three is the solution of given equation, ठीक है। यहाँ जो इमेज बनानी है आपको वो सेम आप ऊपर की तरह बना सकते हैं जैसे ये बनी हुई है, उसी अकॉर्डिंग ही लिखना, बस ग्रे बॉक्स को याद रखना, वाई से डिनोट करना, जो जो चीज़ें की हैं वो लिखते रहना। सेम ऐसे ये वाला है, अब की बार जो वो ग्रे बॉक्स होगा वो उसमें क्या रिप्रेजेंट होगा, टी रिप्रेजेंट होगा। तो पहले स्टेप में तो हम इक्वेशन ही लिख देंगे अपनी, सेवन हटाना पड़ेगा दोनों साइड से, तो इसका मतलब मुझे यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा सेकेंड स्टेप में, subtract seven from both side. तो यहाँ आ जाएगा थ्री टी प्लस का सेवन माइनस का सेवन, और यहाँ आ जाएगा टेन माइनस का सेवन। सेवन से सेवन कट गया तो three t is equals to में थ्री थ्री आ गया, ठीक है ना यहाँ तक। अब टी के साथ थ्री है तो थ्री हटाना पड़ेगा, इसका मतलब डिवाइड करना पड़ेगा अब थ्री को, क्योंकि वो मल्टीप्लाई का है, तो divide both side by three, इसका मतलब थ्री टी अपॉन में थ्री हो गया और थ्री अपॉन में थ्री हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया t is equals to one, तो मैं कह सकती हूँ t is equal to one is the solution of given equation. Picture आपको वैसे ही बनानी है जैसे ऊपर ये फिगर बनी हुई है, सेम ऐसी ही बनानी है, बस इनमें ये चेंज करते रहना डिजिट याद से। क्लियर? ये थी आपके पास आज की वर्कशीट, एक Activity Worksheet, अच्छे से कर लेना, फिर भी कहीं दिक्कत लगे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन वीडियोस को शेयर कीजिएगा। पहले की सारी वर्कशीट्स चैनल पे अपलोड हैं, प्लस NCERT का कोर्स भी चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से कर सकते हैं। चैनल अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, have a nice day.